नमस्कार दोस्तो मैं नवीन स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में last time दोस्तो हमने lecture जब attend किया था तब उसमें हमने पढ़ाता Thought Microwave के बारे में तो दोस्तो Microwave को हमने study कर लिया था हमने ये भी देख लिया था कि जो Microwave है उसका use हम लोग Mobile Communication में करते हैं जो की long distance mobile communication भी बोला जाता है। अब इसके बाद दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे advantages of microwaves, यानि अगर हम microwave को use करते हैं, तो हमें क्या-क्या advantage होती है। सबसे पहले advantage की बात करें दोस्तों, अगर माल लीजिए आप किसी hilly areas में रहते हैं, तो वहाँ आप ये देख सकते हैं कि अगर माल लीजिए हमें communication करना है, तो wires हमें बहुत लंबी-लंबी बिचानी पड़ेगी और क्योंकि जो mountains होते हैं, वो काफी बड़े-बड़े होते हैं, तो हमें इतनी wire यहां से यहां तक लानी पड़ेगी, तो काफी hectic हो सकता है, लेकिन अगर microwaves का हम use करेंगे, तो हम एक tower establish करना पड़ेगा, उसके बाद यह क्योंकि हमने पड़ा था, microwave जो है, वो mountains को भी क्या कर सकती है, cross कर सकती है, तो हमें कोई problem नहीं आएगी, तो यानि कि जो hilly areas है, उसमें हमें इस तरह की problem नहीं आएगी, तो इसका पहली advantage जैगी होगी, कि हमें इसमें cable जो है, यान cabling के requirement नहीं पड़ती, तो first advantage में देखेंगे, it does not require, does not require any need of cabling, it does not require any need of laying cabling, cables को हमें डालने की जरुवत नहीं पड़ती, दूसरा दोस्तों अगर बात करें हम लोग, तो microwaves की help या microwaves जो है, एक साथ 25,000 voice channel को carry कर सकता है, so it can carry 25,000 voice channel at the same time, अगर बात करें दोस्तों तो एक साथ 25,000 लोग एक ही टाइम पर, एक ही टावर पर बात कर सकते हैं, तो इस तरह से दोस्तों इसकी हमें advantage रहती है, अब बात करें दोस्तों जैसे कि हमने discuss किया था कि जो hilly area होता है, उसमें बहुत जादा कारगर साबित होता है, पर इसके साथ साथ microwave की advantage के साथ साथ कुछ disadvantage भी है, तो चलिए disadvantage को हम study कर लेते हैं, disadvantage, तो सबसे पहली disadvantage आते हैं दोस्तों, क्योंकि हमें पता है कि इसके अंदर microwave signals को transmit किया जाता है, या high frequency radio waves को हम लोग क्या करते हैं, transmit करते हैं, तो दोस्तों एक distance तक जाके वो जो radio signals है वो weak हो जाता है, इसलिए हमें उसे बार बार amplify करने की requirement पढ़ती है, so signal become weak after a certain distance, after a certain distance, so it required, so it need amplification. जिसे amplification की requirement रहेगी, अब दूसरी बात कर लेता है, दोस्तों signal weak हो जाता है, तो हमें amplify करना पढ़ता है, और उसके लिए हमें repeaters की requirement पढ़ती है, तो दोस्तों हर 25 to 30 km पे हमें इसमें repeater की requirement पढ़ती है, it require repeaters in every 25 to 30 km, 25 to 30 km distance, हर 35 to 30 km पे दोस्तों हमें repeaters की requirement पढ़ती है, signal को amplify करने में, आप दोस्तों अगली disadvantage देख लेते हैं, क्योंकि microwave है दोस्तों, इसलिए इसकी maintenance है, installation है, वो काफी expensive होती है, so, its installation, its installation and maintenance is expensive, installation and maintenance is expensive, दोस्तों इसकी maintenance और installation काफी expensive होती है, दूसरी बात एक और जो हम study कर लेदे हैं दोस्तों, जैसे हमने पहले ही पड़ा जो radio waves के बारे में हम बात कर लेते हैं, जैसे वो affect हो जाती है bad weather conditions में, ये भी affect होता है weather conditions में, so affected by weather condition, it is also affected, affect या affect बोल सकते हैं, in weather conditions, or bad weather conditions, conditions, like rain, thunderstorm, तो दोस्तों इस तरह से ये थी कुछ अड्वांटेजिस और डिसद्वांटेजिस अड्वांटेज़ और microwaves, अब दोस्तों हमने microwave को completely study कर लिया है, अब हम next topic पर चलेंगे, that is our satellite, क्योंकि दोस्तों जहां पर इसकी microwave की limitation आजाते हैं, वहां पर हम लोग use करते हैं satellite को, चलिए दोस्तों I hope आपने note कर लिया होगा, अगर आप note नहीं कर पाए हैं, तो इसको please वीडियो को pause कीजिए, और इसको फिर easily आप क्या कर सकते हैं, note कर सकते हैं, और दोस्तों इसके बाद भी अगर आपको regarding इस topic कोई problem आ रहे हैं, तो आप comment section में जाके बता सकते हैं, तो next topic जो हमारे रहेगा, that is satellite, satellite, तो दोस्तों satellite को हम लोग हमें पढ़ना है, तो दोस्तों अगर बात कर लें satellite की, तो satellite भी एक man-made object होता है, जो हमारी earth से बाहर होता है, और काम करता है transmission और reception of signals का, तो दोस्तों इसको पहले detail में पढ़ने से पहले, मैं आपको थोड़ा साब बता दूँ के actual में क्या होता है satellite, तो देखिए दोस्तों, माली जी ये हमारी earth है, earth, earth elliptical form है, दोस्तों elliptical का मतलब ये वाला हिस्सा ज़्यादा बढ़ा है, और compared to this, तो दोस्तों इसको बोला जाता है equator, equator, और बात करने जाए दोस्तों satellite की, तो satellite मेजरली दो टाइप्स के होते हैं, geosynchronous satellite, and polar satellite, polar satellite होता है दोस्तों, जो ऐसे चक्कर लगाता है, दोस्तों एक complete satellite, half से ज़्यादा earth को cover कर सकता है, polar satellite, लेकिन जो हम लोग communication में यूज़ करते हैं, that satellite is geosynchronous satellite, दोस्तों जो polar satellite है, और geosynchronous satellite है, इन दोनों की movement भी अलग लग होती है, अगर हम example ले ले, आप मान सकते हैं, कि ये earth है, और earth की rotation ऐसे चल रही है, तो अगर earth ऐसे rotate कर रही है, तो satellite जो है, geosynchronous satellite, वो भी उसके साथ-साथ ऐसे rotate करता रहेगा, मान सकते हैं, दोस्तों ये इंडिया है, तो अगर हमने कोई geosynchronous satellite छोड़ा है, तो वो fix रहेगा with respect to earth, यानि कि जैसे-जैसे earth move करती रहेगी, वो भी move करता रहेगा, तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग समझ सकते हैं satellite को, तो अब ये equator है वो दोस्तों, इसको equator इसलिए बोला जाता है, क्योंकि ये earth को equal distance 2 half में divide कर देता है, upper is northern sphere, and northern hemisphere, and lower is southern hemisphere, बिल्कुल इसको zero degree line बोलते हैं दोस्तों, इसको geography में आपने पढ़ा हुआ, बोलते हैं जहां earth जो equal half में divide हो जाती है, तो यहां से अगर हम distance measure करते हैं, कोई भी satellite, तो अप्रोक्स दोस्तों 36,000 km के distance पर होता है, इसको हम diagram के थूँ समझ सकते हैं, that is ground station, that is earth reception, station, इसको बोले जाता है दोस्तों uplink, that is downlink, अब दोस्तों कुछ चीज़े हमने समझी, अब इनको हम एक एक करके समझते हैं, earth को जो line बिल्कुल equal half में divide कर देती है, उसे equator भोलते हैं, अगर बात की जाएं दोस्तों equator से satellite के distance की, satellite के distance की, तो दोस्तों ये जो distance रहता है, इसको यहां से हम देख सकते हैं, ये माली जीए earth के equator से लेके satellite तक का distance है, ये distance होता है दोस्तों 36,000 km, यानि कि जब भी हम satellite को भेजते हैं, space में, तो earth की equator से उसका distance 36,000 km होता है, दूसरी चीज, दोस्तों जिस path पर, जिस path पर satellite move करता है, suppose कीजिए ये इस path को, अगर satellite, इस path पर चल रहा है, dotted dotted जो path मैंने आपको दिखाया, इस path को बोला जाता है दोस्तों, orbit, that is called orbit, path is called orbit, जिस रास्ते पर satellite move करता है, earth के साथ में, उसको orbit बोला जाता है, earth rotate करती है, उस हिसाथ से ये भी rotate करता है, लेकिन earth के respect में, इसकी position change नहीं होती, इसको समझने के लिए, हम देखते हैं दोस्तों, पहले हम लोग ये देखते हैं, satellite actual में काम कैसे करता है, जब हमने earth space में, earth से above space में, satellite को छोड़ दिया, 36,000 km उपर की तरफ, तब क्या करता है, दोस्तों, ground से ground station बना होता है, जहां से हम लोग signal भेजते हैं, satellite को, तो satellite दोस्तों, यहां से receive करता है, इसे receiver बोलते हैं, और यहां पर ground station से, TX और यह ट्रास्मिटर, तो यह transmit करेगा signal को, यह receive करेगा, तो ground से signal को, satellite पर भेजना कहलाता है, uplink, ऐसे ही दोस्तों, जैसे यह receive करेगा, satellite उसके पाद amplify करेगा signal को, और वापस भेज़ देगा, earth station, यानि ground पर जो station बना हुआ है, उसके उपर, तो दोस्तों, जब signal, यहां से यह से, satellite का TX, और यह earth station का RX, यह जैसे ही signal को receive करेगा, तो down, वापस आने को बोलते हैं, दोस्तों, downlink, यह receiver, earth station बोलते हैं, इसको, यह reception of signal बोलते हैं, अब बात करते हैं, दोस्तों, यह जो data, transmitter से, यानि uplink के through satellite पर जा रहा है, उसकी speed की, तो उसकी speed होती है, दोस्तों, sorry, जो data, transmission, transfer speed होती है, that is, 1, 2, 10, GBPS, GBPS, gigabit per second, इतनी speed होती है, दोस्तों, I hope आपको, diagramatically यह चीज़ समझ आ गई होगी, अगर फिर भी कोई problem है, दोस्तों, तो मैं note down करवा रहा हूँ, otherwise आप लोग, comment section में जाके, बता सकते हैं, तो चलिए दोस्तों, एक एक करके, हम लोग इन सब को note करते हैं, diagram अब पहले बना लिजिए, तो अब हम लोग करते हैं, इसको note down, कि क्या-क्या important चीज़े, हमने इसमें पड़ी, तो satellite में सबसे पहले आता है, दोस्तों, it can carry, large amount of signals, amount of signals, along with TV signals, along with TV signals, तो दोस्तों, TV signals के साथ-साथ, मतलब, maximum data को क्या करता है, दोस्तों, यह carry करता है, और TV signals होते हैं, जो TV channels हम लोग देखते हैं, वो आजकल, जितने भी देश्टी वेगरा, जो direct to home छतरी, हमारे घर पे लगी होती है, dish antennas लगे होते हैं, वो सारे satellites से direct linked होते हैं, दोस्तों, अब बात कहते हैं, दोस्तों, इसमें कौन सी waves यूज होती है, तो, इसके अदर, microwaves यूज होती है, अब अब अगर बात कर लेता है, कितने distance पे, तो हमने देखा था है, ये कितने distance पे, that is 36,000 km above the equator, तो दोस्तों, इसको orbit में established किया जाता है, आर्थ के equator से 36,000 km उपर, तो, इस प्लीज़्ट, 36,000 km above the equator, equator दोस्तों, मैं आपको समझाए दिया equator, क्या है, अब हमने बात की दोस्तों, कि जैसे जैसे, आर्थ मूव करती है, वैसे वैसे ये मूव करता है, यानि कि हम कह सकते है, जैसे आर्थ हमारी, 24 घंडे में, एक अपना round, या चक्कर पूरा करती है, अपने axis पर, आर्थ की दो rotation होती है, दोस्तों, एक rotate होती है, एक revolution होता है, दोस्तों, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, कि जो movement होती है, अर्थ की, उसके साथ सा satellite भी move करता है, यानि कि हम लोग बोल सकते हैं, कि ये constant रहता है, या fix रहता है, एक point पर, with respect to earth, so it always stay at a fixed point, point with respect to earth, with respect to, या दोस्तों इसको short में लिख सकते हैं, with respect to earth, तो दोस्तों आप मान सकते हैं, जैसे माल लीजे, इंडिया ने कोई अपना satellite छोड़ दिया, तो वो हमेशा इंडिया के उपर ही focus रहेगा, जैसे earth move करती रहेगी, वो फिर भी इंडिया के उपर ही focus रहेगा, यानि कि वो इंडिया से दूसरी country पर focus नहीं होगा, हम लोग पढ़ रहे हैं, geosynchronous satellite को, क्योंकि communication के लिए दोस्तों, geosynchronous satellite ही use होता है, तो दोस्तों हमने ये point पढ़े, कुछ, अब बात कर लेता हैं दोस्तों, इसके data के uplink को downlink की, तो हमने पढ़ा था दोस्तों, कि जब हम लोग ground station से satellite को data भेजते हैं, तो उसको uplink बोला जाता है, और जब हम satellite से ground station पर data को receive करते हैं, तो उसे downlink बोला जाता है, so, data, send, to the satellite, data sent to satellite is called uplink and data receive, तो दोस्तों, satellite के आगे एक line आप ओर लिख सकते हैं, तू तू ग्राउंड स्टेशन, इसके बाद में आप यहां से लिख सकते हो, and data receive from satellite to ground station is called downlink, तू दोस्तों, उसको downlink बोला जाता है, तो दोस्तों, इस तरह से हमने satellite को पढ़ा, मैंने यह सारे point आपको diagramatically already explain कर दिये हैं, अगर फिर भी आपको इसमें कोई problem है, तो आप लोग comment section में जाके बता सकते हैं, तो दोस्तों, अब एक point और लिख लेते हैं, data transfer speed, तो इसमें जो data transfer rate होता है, data transfer speed होती है, दोस्तों, वो हमने पढ़ी थी, या it transfer data with this speed of speed of, या इसको लेख सकते हैं, data transfer speed या data transfer rate, data transfer rate दोनों एक ही चीज़ है दोस्तों, is, इसका data transfer rate हमने पढ़ा दोस्तों, one, two, ten, gbps, gigabit per second, इतनी speed से दोस्तों ये data को transmit करता है, I hope दोस्तों आपने इसको note कर लिया होगा, तो अब हम लोग पढ़ लेते हैं इसकी advantages और disadvantages के बारे में, कि या अगर हम use करते हैं satellite communication, तो हमें कितनी advantage हो सकती है या क्या क्या advantage हो सकती है और इसकी कितने नुकसान हो सकते हैं, अब हमें इन दोनों को ही study करना है, तो पहला हम पढ़ लेंगे दोस्तों advantages, advantages की में बात करें, दोस्तों आप एक example ले सकते हैं माली जी हम इंडिया के बार, पढ़ेगा cables का, तो दोस्तों आप सोच सकते हैं इंडिया कितना बड़ा है और उसके अंदर अगर हम cables बिछाते हैं तो वो कितनी costly हमें पढ़ेगी, लेकिन उस cost को देखते हुई, जो satellite communication है हमें बहुत जादा सस्ता पढ़ता है, और दोस्तों एक चीज जो data हम लोग transmit करते हैं और receive करते हैं, वो depend नहीं करता कि हम लोग किन दो point के बीच में data को transmit कर रहे हैं, यानि कि हम लोग बोल सकते हैं कि वो distance पर बिल्कुल भी depend नहीं करता, तो इस point को पहले हम note down कर लेंगे, पहला point पढ़ा हमने दोस्तों, क्योंकि हमने पढ़ाता दोस्तों कि जितन अगर हम पूरे इंडिया में cables बिचाएंगे, तो उसकी cost बहुत जाद आएगी as compared to satellite communication, so keeping in mind that keeping in mind that the distance cover by the distance covered by the satellite, distance covered by the satellite or distance covered by it is very large, is very large, क्योंकि दोस्तों जितना ये distance cover करता है वो बहुत जादा है, उसके हिसाब से ये हमें बहुत economical पढ़ता है, सस्ता पढ़ता है, दूसरा हमने पढ़ा दूस्तों, transmission और reception जो है, वो independent होते हैं, distance between two points, and two points, so transmission and reception is independent of the distance between two points, और ये दो point वही है, दोस्तों जहां से data हमने send किया है, और जहां हमने data receive किया है, तो दोस्तों ये कुछ advantages थी हमारे satellite communication की, अब हम लोग पढ़ता हैं, दोस्तों, disadvantages of satellite communication, disadvantages के बारे में पढ़ लेते हैं, दोस्तों सबसे पहले disadvantage ये ही है, दोस्तों कि हर country इतना capable नहीं होता, कि space में वो अपना खुद का satellite भेज सके, पहले चीज बहुत ज़ादा costly होता है, दूसरा resources भी नहीं होते, हर country के पास rocket नहीं है, या जैसे इंडिया के पास ISRO एक organization है, जो space related सारे जो प्रोग्राम से उनको conduct करती है, अगर बात की जाए ISRO की दोस्तों, that is Indian Space Research Organization, तो दोस्तों, इंडिया के पास है, वर्ल्ड में सिर्फ 6 country है, जिनके पास ये power है, कि वो earth से बाहर अपना satellite भेज सकते हैं, बाखी do other countries है दोस्तों, वो help लेते हैं, इनी country के इनको pay करते है for the satellite, अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, पहली disadvantage है ये दोस्तों, कि एक satellite को उसके orbit में place करना काफी costly पड़ता है, so placing a satellite into orbit is highly costly, दोस्तों एक satellite को orbit में वेज़ेना काफी high cost लगता है, इसलिए महंगा बहुत होता है, दोस्तरी चीज़, अगर दोस्तों weather conditions ठीक नहीं है, bad weather है तो दोस्तों वो भी इसकी signal को affect करता है, so transmission is affected by, transmission is affected by bad weather conditions, transmission is affected by bad weather conditions, like, जैसे हमने पढ़ा, rain, rain, thunderstorm, etc., तो इन से दोस्तों, satellites जो signal है, वो affect होता है, अब दोस्तों, एक disadvantage और पढ़ लेने इसकी, क्योंकि हमें पता है, दोस्तों, satellite जो होता, वो broadcast करता है, सभी signals को to the earth station, अब दोस्तों, जहां भी, जिसके पास भी receiving station, या receiving antenna होगा, वो signal को receive कर सकता है, तो दोस्तों, security point of view से, थोड़ा सा हमें इसको देखना पड़ता है, क्योंकि कोई unauthorized access भी इसकी कर सकता है, तो इसको लिख लेंगे, क्योंकिक्व होड़ता है, सब्सांतीनल स्विक्रादड़ताअ झालाप्स, सजूटनल्स बिखना यृड़ता है, फट्रीश प्रस्टरेश, développement workload, काप्रछ़ती早ная नहिट संब्साइश, unauthorized excess necessary necessary measures have to be taken I have to be taken, taken, तो दोस्तों हमें necessary steps लेने पड़ेंगे unauthorized access से बचने के लिए, तो दोस्तों ये था हमारा satellite communication, इसके साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें, हमने network transmission media topic स्टार्ट किया था, यह transmission media topic स्टार्ट किया था, जिसमें हमने दो type की media को पढ़ा था, first is wired and second is wireless, यह जिसको बोला था हमने guided और unguided media, तो दोस्तों इसके साथ हमने दोनों की दोनों complete कर लिए हैं,